Hello everyone, welcome back to my YouTube channel newTURN. Friends, I hope आप सब सेफ होंगे और आप सबने अपना प्रोविजनल अलॉटमेंट देख लिया होगा कैप राउंड वन का। तो देखो यार, कैप राउंड वन का प्रोविजनल अलॉटमेंट देखने के बाद अभी आप कैप राउंड टू में जाओगे। कैप राउंड टू में जाने से पहले बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है वो आपको याद रखनी है, पता होनी चाहिए। बहुत सारे बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में ये चीज़ें पूछ रहे थे यार, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दिया जाए, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम बहुत सारे टॉपिक्स देखने वाले हैं यार। मेजर चार पांच टॉपिक है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ कि इन इन टॉपिक पे हम चर्चा करने वाले। पहली चीज़, betterment के लिए जाना सही होगा या नहीं, किसके लिए सही होगा किसके लिए गलत होगा, उसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरी चीज़, college list चेंज कर सकते हैं क्या हम betterment में चेंज कर सकते हैं तो कैसे चेंज कर सकते हैं। तीसरा डाउट यार, आ, जो पहले कैप राउंड वन में हमें जो कॉलेज मिला है वो उस पर कुछ अफेक्ट होगा या नहीं कैप राउंड टू में जाने के बाद। और चौथा डाउट है यार, कैसे college list बनाएं, ठीक है, कैप राउंड टू के लिए college list कैसे बनाएं और vacant seats कितनी है कैप राउंड टू में, ठीक है। इन सारी चीज़ों के ऊपर हम बात करने वाले, डिटेल आज डिस्कशन करेंगे यार। ये video the most important video होने वाला है आपके लिए, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखना यार, बीच में स्किप मत करो। तो शुरू करते हैं यार वीडियो को। वीडियो शुरू होने से पहले एक चीज़, अगर इस चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो यार। मैं जब भी वीडियो डालता हूँ पहले दो तीन डिसलाइक फिक्स होते हैं यार, वो तो मतलब फिक्स वही बंदे डिसलाइक करते हैं, ठीक है। लेकिन बाद में बहुत सारे लाइक्स भी आते हैं, तो इसीलिए आपको वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो यार, ताकि ऐसी अपडेट्स आपको बार बार मिलती रहे, ठीक है। हम एक भी अपडेट नहीं छोड़ते यार, सबसे पहले अपडेट डालते हैं और सबसे ट्रू अपडेट हम डालते हैं, ओके। तो शुरू करते हैं यार अभी वीडियो को। पहली चीज़, betterment. Betterment के लिए जाना चाहिए या नहीं? तो मेरे हिसाब से betterment के लिए आपको जाना ही चाहिए। आपने, आपको कितना भी अच्छा कॉलेज मिला हो या कितना भी बुरा कॉलेज मिला हो यार, हर एक को betterment के लिए जाना ही जाना चाहिए, ठीक है। सपोज़ आपने 20 कॉलेजेस की लिस्ट फिल की यार, 20 कॉलेजेस में आपको <clears throat> तीन नंबर का कॉलेज मिल गया, सपोज अलर्ट हो गया कैप राउंड वन में, तो भी आप betterment के लिए जाओ, ठीक है। शायद क्या पता फर्स्ट नंबर या सेकंड नंबर का मिल जाए, इसलिए आपको betterment के लिए जाना ही जाना है। अभी आप पूछोगे सर बेनिफिट्स क्या है betterment के। पहली चीज़ यार, आपको कौन सा भी कॉलेज मिल सकता है, आप जो इमेजिन नहीं कर रहे हो वो भी कॉलेज मिल सकता है आपको कैप राउंड टू में। सपोज आपके परसेंटाइल्स नाइन्टी है, आपको सपोज कॉलेज मिल गया है D Y Patil computer science, क्या पता आपको सी ओ ई पी में भी कंप्यूटर साइंस मिल जाएगा। एक आध बार एक आध बच्चे ने डॉक्यूमेंट्स नहीं सबमिट किए तो उसकी जगह तो वैकेंट रहेगी, तो उसकी जगह मिल सकता है, चांसेस है, ठीक है, कम चांसेस है लेकिन चांसेस है, इसीलिए आपको इस चीज़ का अनुभव लेना है। दूसरा यार, आप बाद में रिग्रेट नहीं फील करोगे, ठीक है। आप बाद में ये नहीं सोचोगे कि यार मेरे दोस्त को तो अच्छा कॉलेज मिल गया कैप राउंड टू में, मुझे नहीं मिला, अगर मैं ट्राई करता betterment के लिए तो मुझे भी मिल जाता। ये रिग्रेट इंसान को मार डालता है यार, ठीक है। तीसरी चीज़ यार, मैं जहाँ तक मेरे को तीन चार साल का एक्सपीरियंस है यार, जो सेवेंटी परसेंट बच्चे को, जो बच्चे होते हैं जो betterment के लिए अप्लाई करते हैं उनको मतलब बेस्ट कॉलेज मिल ही जाता है, ठीक है, बेटर कॉलेज मिल ही जाता है, कैप राउंड वन से अच्छा कॉलेज तो मिल ही जाता है।
ओके, ये चीज़ हो गई betterment की। दूसरी चीज़ यार, can we change the college list in CAP round two? Cap round two में आप college list चेंज कर सकते हो यार, आप college list चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो और रैंकिंग तक चेंज कर सकते हो। आप ब्रांचेस की, colleges के, आप सब सब चीज़ें आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो जो बच्चे करना चाहते हैं वो चेंज कर सकते हैं, जो नहीं करना चाहते वो वैसे वैसा का वैसा कर रख दिया तो भी चलेगा। सिर्फ आपको betterment के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये दूसरा डाउट हो गया। तीसरा डाउट यार, जो कैप वन में सीट मिली है हमें उससे कुछ अफेक्ट होगा या मतलब हम कैप राउंड टू में चले गए तो कैप वन की जो सीट है उस उस पर कुछ अफेक्ट होगा या नहीं? तो देखो यार, कुछ अफेक्ट नहीं होगा आपका, ठीक है। अगर आपको कैप राउंड वन में जो सीट मिल गई वो आपके नाम पे मतलब आ, फिक्स हो जाती है। फिर आपको कैप राउंड टू में जाने के बाद आपको अगर कैप राउंड टू में अच्छी सीट मिली तो मिल जाती है, अच्छी सीट नहीं मिली तो आपकी कैप वन की सीट तो फिक्स ही है, ठीक है। रिस्क जीरो परसेंट है यार, इसीलिए आपको कैप राउंड टू में betterment के लिए जाना ही जाना है। नेक्स्ट चीज़ यार, betterment के लिए college list कैसे बनाए? द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यार, बहुत सारे बच्चे मुझे पूछते हैं कि betterment के लिए college list कैसे बनाए। तो देखो यार, आपको क्या करना है, जो आपका अलॉटेड कॉलेज है, ठीक है, आपने सपोज 20 कॉलेज मिले और उसमें आपको सेवन नंबर का कॉलेज सपोज अलॉट हो गया। सपोज सेवन नंबर का कॉलेज है आपका J S P M college of engineering, ये सेवन नंबर का कॉलेज है और उसके ऊपर के कॉलेज आपको नहीं मिले कैप राउंड वन में, तो आपको क्या करना है, जे एस पी एम सात नंबर का कॉलेज है ना, उसके ऊपर आप बीस तीस कॉलेजेस डाल दो सीधा, ठीक है, जे एस पी एम से अच्छे कॉलेजेस लेकिन, ठीक है, वो बीस तीस कॉलेजेस डाल दो, अगर मिल गए तो आपको ऊपर के कॉलेज मिल जाएंगे, नहीं मिला तो आपका जे एस पी एम तो आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको college list बनानी है। नेक्स्ट चीज़ यार, आपको वैकेंट सीट्स पता होनी चाहिए अभी कौन से कॉलेज में कितने वैकेंट सीट्स है, कितने सीट्स बाकी है जहाँ पे मैं डाल सकता हूँ, मेरा नंबर लग सकता है। तो उसके लिए आपको सिंपल से सी ई टी साइट सेल के मेन पोर्टल पे जाना है और वहाँ पे यहाँ पे दिखा है, देखो इंस्टीट्यूट अलॉटेड सीट, ठीक है, इंस्टीट्यूट अलॉटेड लिस्ट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको हर एक कॉलेज का पता चल जाएगा कि कितने, कौन से कॉलेज में कितने सीट्स अवेलेबल है, ओके। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक सिंक्रोनाइज मैनर में आपको बता दी यार। यहाँ पे यहाँ पे मैं बहुत टॉपिक्स को बहुत तरीके से खींच सकता था, ठीक है। ये वीडियो मैंने पाँच छः मिनट का बनाया, इसके जगह मैं पंद्रह मिनट का भी वीडियो बना सकता था, लेकिन उस चीज़ का कुछ फ़ायदा नहीं यार। आपको एक आ, सीधा एक फोकस नॉलेज मिलना चाहिए, इसलिए मैंने बहुत सारी चीज़ों को शॉर्ट करके आपको ये नॉलेज प्रोवाइड किया। अगर आपको वीडियो जेन्युइनली अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करो यार, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, ठीक है। और किसी चीज़ से रिलेटेड डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, व्हाट्सएप पे डीएम कर सकते हो, मैं हर एक को जवाब देता हूँ यार। आप लास्ट वीडियो चेक कर सकते हो मेरे, मैंने हर एक को जवाब दिया है कमेंट्स में, ठीक है। और मैं इंस्टाग्राम पे डीएम करते हो तो मैं अच्छे से उनको जवाब दे देता हूँ, ओके। तो डाउट हो, कितना भी छोटा सा डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन में बता दो, इंस्टाग्राम पे डीएम कर दो, ठीक है। इंस्टाग्राम पे तो मेरी पूरी टीम लगाई दी है यार, वो भी आपको जवाब दे देंगे, ओके। तो ख़त्म करते हैं यार चीज़ों को और मिलते हैं एक नई नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, एक नई न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.